हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, बिल्कुल आपस में सटी हुई फिंगर्स आप इनके हथेली में देख पाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल भी गैप्स आपको नजर नहीं आ रहे होंगे। इस तरह की सटी हुई फिंगर्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की मनी मैनेजमेंट काफ़ी अच्छी रहने वाली है। ऐसे व्यक्ति धन की अहमियत को समझते हैं और धन को किस तरह से खर्च करना है, किस तरह से इन्वेस्ट करना है, ऐसी चीज़ें बहुत आसानी से सीख जाते हैं। अगर हम लेंथ की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी शनि फिंगर काफ़ी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव बहुत ही हार्डवर्किंग नेचर का रहेगा, काफ़ी डिसिप्लिन्ड पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे नेटिव कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनके हाथ में दूसरी सबसे लंबी उंगली की बात करें तो वह इनकी इंडेक्स फिंगर है, यानी बृहस्पति गुरु ग्रह की फिंगर। आप देख सकते हैं यह बहुत अच्छी लेंथ में है और सूर्य फिंगर के लगभग इक्वल या इससे थोड़ी सी अधिक लंबी ही हम इसको कह सकते हैं। इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना, बिल्कुल स्ट्रेट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज काफी अच्छी रहने वाली हैं। साथ ही साथ इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को अच्छा परिवार देता है, अच्छे संस्कार देता है। ऐसे व्यक्ति की नॉलेज बहुत अच्छी रहती है जिनकी यह फिंगर अच्छी लंबाई में हो। अगर हम सूर्य फिंगर की बात करें तो आप यहां पर देख सकते हैं काफी अच्छी लेंथ में बिल्कुल स्ट्रेट इनकी सूर्य फिंगर नजर आ रही है। इस फिंगर का स्ट्रांग होना और स्ट्रेट होना, अच्छी लेंथ में होना दर्शाता है कि नेटिव का जो सोशल सर्कल है वो काफी बेहतर रहेगा। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति की क्रिएटिविटी काफी स्ट्रांग रहती है, काफी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं जिनकी सूर्य फिंगर अच्छी लंबाई में हो। अगर हम मरकरी की बात करें तो मरकरी फिंगर यहां पर आपको हल्की सी लो सेट नजर आएगी।
सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंस से थोड़ी सी नीचे रहती हुई यह जो एरिया है सूर्य फिंगर का टॉप फैलेंस का एरिया है। और आप देख सकते हैं इनकी जो मरकरी फिंगर है यहां तक ही पहुंच पा रही है, जिस वजह से थोड़ी शॉर्ट कंसीडर होगी, क्योंकि यह फिंगर लो सेट है, इस वजह से नेटिव की नेचर थोड़ी सी शाई रह सकती है। आपको दिखाना चाहूंगा यहां पर ड्रॉ कर कर। अगर हम यहां पर एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई, जिसमें आप देख सकते हैं यह फिंगर बिल्कुल नीचे से शुरू होती हुई, जबकि इनकी बाकी की फिंगर्स की जो शुरुआत है वो काफी ऊपर से होती हुई। इस तरह की लो सेट फिंगर होने से नेटिव थोड़ा शाई स्वभाव का होता है, बहुत जल्दी ऐसे व्यक्ति ओपन अप नहीं हो पाते, थोड़ी हेजिटेशन वाली नेचर रहती है, लेकिन कम्युनिकेशन स्किल्स में कोई भी दिक्कत यहाँ पर नजर नहीं आ रही। यह फिंगर लंबाई में अच्छी है, लो सेट होने की वजह से इनके सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंस तक नहीं पहुंच पा रही। आगे बात करते हैं इनके सभी माउंट्स की, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके माउंट्स, जिसमें इनका बृहस्पति माउंट का एरिया काफी उठा हुआ है। बृहस्पति यानी गुरु पर्वत, अगर यह माउंट उभरा हुआ हो तो यह नेटिव को ज्ञानवान बनाता है। आप देख सकते हैं यह जो एरिया रहता है इंडेक्स फिंगर के नीचे का, जिसको मैं अभी सर्कल कर रहा हूं, यह गुरु पर्वत कहलाता है। और अगर इस माउंट के ऊपर प्रोग्रेस लाइंस मौजूद हो तो यह नेटिव को बहुत अच्छी तरक्की दिलवाने में हेल्प करती हैं। आप देख सकते हैं इन रेखाओं की मैं बात कर रहा हूं, यह रेखाएं जो इनकी जीवन रेखा से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ती हुई आपको नजर आएंगी। यह जो रेखा, इसको हम जीवन रेखा कहते हैं। जब भी कुछ इस तरह की छोटी छोटी ब्रांचेस जीवन रेखा से ऊपर की तरफ निकलती हैं तो यह जीवन में निरंतर प्रोग्रेस को दर्शाती हैं। ऐसे व्यक्ति जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं और अपनी नॉलेज के बल पर समाज में काफी अच्छा मान सम्मान भी पाते हैं, क्योंकि यह जो एरिया है इन लोगों का उभरा हुआ होगा और यह जो फिंगर बृहस्पति फिंगर है काफी अच्छी लंबाई में होगी, तो ऐसे व्यक्ति की नॉलेज काफी अच्छी होगी। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, धर्म कर्म के काम करने वाले और दूसरों की मदद करने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। और इस फिंगर का लंबाई में होना नेटिव को काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज तो साथ में देता ही है। आप देख सकते हैं इनके अंगूठे के ऊपर भी बुद्धाजाई का चिन्ह आपको बनता नजर आएगा। बेशक हल्की लाइन है नीचे वाली, लेकिन यहां पर आपको कुछ इस तरह का एक चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह के बुद्धाजाई के चिन्ह को हाथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की सिक्स सेंस बहुत स्ट्रांग रहेगी। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को बहुत अच्छे से हो जाता है। कुछ भी अच्छा या बुरा होने वाला हो उसका पूर्वानुमान लगा पाने की क्षमता ऐसे व्यक्ति की काफी स्ट्रांग रहती है। इनकी छठी इंद्रिय सक्रिय रहती है, जिसको हम सिक्स सेंस कहते हैं। अगर हम बात करें इनके शनि पर्वत की, आप देखेंगे यह एरिया सेंटर से हल्का सा आपको दबता हुआ नजर आएगा। इस एरिया में अगर आपको थोड़ा सा गड्ढा बनता हुआ नजर आए, थोड़ा सा दब रहा हो, तो यह नेटिव के जीवन में इनिशियल स्ट्रगल को इंडिकेट करता है। ऐसे नेटिव को जीवन में अपने कंफर्ट जोन से निकलकर भी काम करना पड़ सकता है। लेकिन जिन लोगों के हाथ में गुरु पर्वत पर प्रोग्रेस लाइंस होती हैं, भले ही शुरुआती दौर में इन्हें अधिक मेहनत करनी पड़े, लेकिन आगे चलकर इनके जीवन में बहुत अच्छी तरक्की रहती है। हाथ में भाग्य रेखा मौजूद है, लेकिन यह रेखा बीच बीच में कुछ रेखाओं से कट रही है, जिस वजह से थोड़े अप्स एंड डाउन्स तो जीवन में रहेंगे ही। आप देख सकते हैं यह जो रेखा यहाँ से शुरू होती हुई यहाँ तक बहुत स्ट्रांग है, उसके बाद थोड़ी वीकनेस इंडिकेट करती हुई और इस तरह से यह शनि माउंट तक नजर आ रही है। बीच में इस तरह की कुछ आड़ी रेखाओं का होना, जिन्हें हम स्ट्रेस लाइंस कहते हैं, इंडिकेट करता है कि समय समय पर अप्स एंड डाउन्स का सामना भी इनको करना होगा। लेकिन हाथ में एक लंबी इस तरह की फेट लाइन का होना दर्शाता है कि नेटिव काफी अच्छा धन कमा पाने में और धन संचय कर पाने में जीवन में कामयाब जरूर रहेगा। अब देख सकते हैं मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन बहुत ही हल्की रेखाओं से इनकी हथेली में बनती हुई नजर आ रही है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। यह जो रेखा इसको हम फेट लाइन कहते हैं, यह हमें यहां तक कंप्लीट नजर आ रही है। यह जो दूसरी रेखा है इसको हम माइंड की लाइन कहते हैं। यह जो तीसरी बहुत ही हल्की सी एक रेखा आपको नजर आएगी इसको हम मरकरी लाइन कहते हैं। भले ही मरकरी लाइन अभी थोड़ी सी वीक नजर आ रही है, लेकिन फिर भी यह एक ट्रायंगल बनाने में पूरी तरह से सक्षम है। इस तरह से ट्रायंगल बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव अपने जीवन में ओल्ड एज तक पहुंचते पहुंचते काफी अच्छा धन संचय कर पाने में कामयाब हो जाएगा। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप देख सकते हैं शनि की भांति सूर्य का एरिया हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन सूर्य माउंट के ऊपर एक बहुत ही हल्की रेखाओं से फिश की आकृति बनती हुई भी हमें नजर आ रही है। इस एरिया का अंदर की तरफ दबना यश को कम करता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की कितनी भी मदद कर लें, कितनी भी हेल्प कर लें, बदले में एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। और आप यहां पर देखेंगे बहुत ही हल्की रेखाओं से आपको कुछ इस तरह से एक फिश की आकृति बनती हुई नजर आएगी। ऐसा चिन्ह सूर्य पर्वत पर बनना नेटिव को काफी भाग्यशाली बनाता है। ऐसे व्यक्ति अपनी किसी क्रिएटिविटी की वजह से, अपनी किसी खूबी की वजह से लगभग 40 वर्ष के आसपास की एज में पहुंचकर काफी अच्छा नेम एंड फेम पाने में भी कामयाब हो जाते हैं। थैली में सूर्य रेखाएं मौजूद हैं। अब देख सकते हैं यहाँ पर एक बहुत हल्की रेखा और कुछ रेखाएं आपको इस एरिया में भी ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आएंगी। ऐसी रेखाएं होना नेटिव की मल्टीटास्किंग पर्सनैलिटी को भी दर्शाती हैं और ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को लेटर एज में पहुंचकर काफी अच्छी पहचान बना पाने का मौका जीवन में जरूर मिलता है। अगर हम बात करें इनके बुध पर्वत की तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मरकरी का एरिया यहाँ पर आपको काफी बेहतर नजर आ रहा होगा, काफी उभरा हुआ मरकरी माउंट आप यहाँ पर देख पाएंगे।
मरकरी माउंट के ऊपर जो रेखाएं आपको कुछ इस तरह से नजर आ रही हैं, इन्हें हम हीलिंग लाइंस कहते हैं। आप देख सकते हैं ऐसी काफ़ी अच्छी सीधी खड़ी रेखाएं इनकी हथेली पे मौजूद हैं। इस तरह की रेखाओं का होना नेटिव को काफ़ी अच्छी हीलिंग क्वालिटीज देता है। ऐसा व्यक्ति दूसरों की मदद करने वाला होता है, अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की कैपेबिलिटी ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती है जिनका मरकरी माउंट उभरा हुआ हो और ऐसी खड़ी रेखाएं मरकरी माउंट के ऊपर मौजूद हों। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी जो हार्ट लाइन है काफ़ी अच्छे कर्व में नजर आ रही है। साथ ही साथ यहाँ से एक ब्रांच निकलकर आपको कुछ इस तरह से एक विष्णु चिन्ह यहाँ पर बनाती हुई नजर आएगी। इस तरह का विष्णु चिन्ह हथेली पर होना बहुत ही अच्छा माना जाता है। ऐसा चिन्ह होने से नेटिव काफी भाग्यशाली होता है और अगर ऐसा व्यक्ति ईमानदारी के रास्ते पर जीवन में चले और कोई भी गलत काम ना करे, बेईमानी के रास्ते पर ना जाए, तो जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में यह चिन्ह व्यक्ति की हेल्प करता है। ओवरऑल हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी है। हार्ट लाइन थोड़ी सी शैलो होती हुई इस एरिया में जाकर आप देखेंगे थोड़ी सी वीकनेस इस रेखा में नजर आ रही है, जो लगभग 60s के आसपास की एज में चलकर थोड़ी सी दिक्कतें, ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम्स दे सकती हैं, लेकिन यंग एज में यहाँ पर कोई मेजर इशू नजर नहीं आ रहा। थोड़ी इमोशनल नेचर रहने की संभावनाएं रहेंगी क्योंकि आपको छोटी छोटी ब्रांचेस भी इस तरह की इनकी हार्ट लाइन पर नजर आएंगी नीचे की तरफ चलती हुई। इस तरह की ब्रांचेस होने से भी नेटिव को इमोशनल सेटबैक्स का सामना जीवन में करना पड़ सकता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की, तो आप देखेंगे माइंड लाइन काफ़ी अच्छी लेंथ में है और थोड़ा हल्का सा झुकाव चंद्र पर्वत की तरफ होता हुआ काफ़ी अच्छी मेमोरी ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनके हाथ में एक बिल्कुल स्पष्ट मस्तिष्क रेखा मौजूद हो। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की माइंड लाइन इनके हाथ में और मीडियम साइज माइंड लाइन है। कोई मेजर इशू यहाँ पर नजर नहीं आ रहा सिवाय कुछ स्ट्रेस लाइंस के। जो रेखाएं इनकी माइंड लाइन को कुछ इस तरह से काटती हुई आपको नजर आएंगी, इनको टच करती हुई नजर आएंगी, इनकी वजह से थोड़ा स्ट्रेस रह सकता है, थोड़ी एंग्जाइटी रहने की संभावनाएं रहती हैं। अदरवाइज माइंड मेमोरी इनकी काफ़ी शार्प रहने वाली है, काफ़ी अच्छी माइंड लाइन हम यहाँ पर देख पा रहे हैं। अगर हम बात करें इनकी जीवन रेखा की, तो आप यहाँ पर देखेंगे जीवन रेखा काफ़ी अच्छी लेंथ में है। जीवन रेखा की एक ब्रांच सीधा इनके चंद्र पर्वत की तरफ जाती हुई नजर आ रही है। इस तरह की ब्रांच का होना नेटिव को लंबी दूरी की यात्राएं देता है, फॉरेन ट्रैवल और फॉरेन सेटलमेंट की संभावनाओं को भी दर्शाता है। इस तरह की लंबी जीवन रेखा सबसे पहले आप देख सकते हैं लगभग 75 से 80 के बीच की एज को दर्शा रही है। इसमें से एक ब्रांच निकलकर इस तरह से चंद्र पर्वत, यह जो एरिया रहता है चंद्र का एरिया होता है, मून एरिया इसको हम कहते हैं। इस तरफ इस ब्रांच का आना दर्शाता है कि जीवन में लंबी दूरी की यात्राएं करने का मौका व्यक्ति को जरूर मिलता है और ऐसे व्यक्ति लंबे समय तक अपने घर से दूर किसी दूसरी स्टेट में जाकर या दूसरे कंट्री में जाकर स्टे कर सकते हैं।
मून एरिया की बात की जाए तो चंद्र एरिया यहाँ पर काफी क्लियर है। यहाँ पर भी आपको कुछ रेखाएं नजर आएंगी, कुछ इस तरह की जो नीचे से ऊपर की तरफ चलती हुई, ऐसी रेखाएं होना लाइफ में काफी ट्रैवल को इंडिकेट करता है। इसके साथ साथ आपको कुछ इस तरह की आड़ी रेखाएं भी यहाँ पर नजर आएंगी। इस तरह की आड़ी रेखाओं का होना नेटिव की एंग्जाइटी को इंडिकेट करता है। ऐसी रेखाएं जितनी अधिक मात्रा में हो उतनी ज्यादा एंग्जाइटी का सामना भी व्यक्ति को अपने जीवन में करना पड़ सकता है। अगर हम इनके शुक्र पर्वत की बात करें तो यह एरिया आप देख सकते हैं उठा हुआ है, बिल्कुल उभरा हुआ वीनस माउंट आप देख पाएंगे। इस तरह का वीनस माउंट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं जरूर मिलेंगी, लेकिन इस माउंट के ऊपर इस तरह की हॉरिजॉन्टल लाइंस का होना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को रिलेशनशिप्स में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। फैमिली लाइफ नेटिव की डिस्टर्ब रहती है। इस तरह की रेखाएं होने से कुछ ना कुछ अड़चने मैरिज में और मैरिड लाइफ में भी कुछ दिक्कतें इस तरह की रेखाओं की वजह से हो पाना स्वाभाविक है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है। तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।